Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो कैसे हैं आप लोग? तो देखिए, देर आए दुरुस्त आए, फाइनली उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने एक नोटिफिकेशन निकाला है नया रिक्रूटमेंट का, जिसमें सबसे पहले कनिष्ठ अभियंता सिविल पदों पर भर्ती की जाएगी। तो पूरा नोटिफिकेशन हम जानेंगे और साथ ही बोलना चाहूँगा, जो अन्य एग्जाम्स की तैयारी में संलग्न अभ्यर्थी हैं, जल्दी ही आपको अन्य जो वैकेंसीज हैं, अधियाचन है उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास, उसका नोटिफिकेशन भी देखने को मिलेगा। तो ये देखिए, आज ही 9 जुलाई के दिन ये नोटिफिकेशन रिलीज किया है UKSSSC ने, और इसमें उत्तराखंड पेयजल संसाधन विकास एवं निर्माण के अंतर्गत कनिष्ठ अभियंता सिविल के पदों पर भर्ती की जाएगी। ठीक है, कनिष्ठ अभियंता मतलब जूनियर इंजीनियर सिविल पद पर 100 वैकेंसी है, तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिन लोगों ने सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया है। तो विज्ञापन प्रकाशन आज ही हुआ है। ऑनलाइन आवेदन आप कर पाएंगे 15 जुलाई से, और ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि है 25 अगस्त 2019 तक। ठीक है, ध्यान रखेंगे 25 अगस्त 2019 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। परीक्षा शुल्क नेट बैंकिंग के थ्रू ही जमा करेंगे आप ऑनलाइन माध्यम से, जो कि 27 अगस्त तक आप दे सकते हैं। और पहली बार एक अच्छी वेल न्यूज़ है कि UKSSSC ने अन्य जो आपने देखा होगा बैंकिंग का फॉर्म आता है, सेंट्रल गवर्नमेंट्स के फॉर्म आते हैं, वहाँ पे दिखा दिया होता है कि जो प्रस्तावित परीक्षा वो कब होगी, एक अनुमानित समय दिया होता है। वैसे ही UKSSSC ने भी इस बार दे दिया है कि इस जेई भर्ती की जो परीक्षा होगी वो माह दिसंबर में होगी। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छी वेल न्यूज़ है। तो काफ़ी कम समय बचा है जो लोग प्रिपरेशन में संलग्न हैं जेई सिविल की। तो अब देखेंगे पूरा नोटिफिकेशन अच्छे से देखते हैं। सबसे पहले देखिए, जो नए लोग हैं उनको बोलना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने OTR नहीं किया तो सबसे पहले आपको आयोग की वेबसाइट पे जाकर OTR करना होगा। ठीक है, OTR वन टाइम रजिस्ट्रेशन, जिसमें आपको अपनी समस्त सूचनाएं भरनी पड़ती है, अपनी पर्सनल सूचनाएं, अपनी एजुकेशनल जो भी आपका क्वालिफिकेशन है, साथ ही जो भी आपके आ, जो एड्रेस होता है, सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ भरनी पड़ती हैं OTR में। मतलब एक आप OTR आपका एक प्रमाणीकरण है आयोग में, ठीक है, वेबसाइट पे। फिर उसके बाद आप डायरेक्टली फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं जो अभी वैकेंसी आई है या आगे को जो वैकेंसी आएगी। OTR कैसे करना है इस संदर्भ में अगर वीडियो देखना है आपको तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, आप जरूर वॉच कीजिएगा, फिर आराम से OTR कीजिएगा, फिर इस पोस्ट के लिए अप्लाई करें जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं। ठीक है, देखिए OTR भरने में अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आयोग ने यहाँ पे टोल फ्री नंबर भी मैंशन किया है इस बार। ये टोल फ्री नंबर है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल गई है इस बार जिन लोगों ने काफ़ी लंबे समय से वैकेंसी आई है, ध्यान रखेंगे। लेकिन केवल सिविल इंजीनियरिंग के लिए आई, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के लिए में भी जल्दी आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा UJVN और पिटकुल में। ठीक है, पिटकुल, UJVN, UPCL ये सभी जल्दी ही भर्ती कराएंगे क्योंकि वहाँ पे भी काफ़ी पोस्ट खाली हैं अभी। तो 131 पद कोट है, देखिए कुल पद 100 हैं इसमें, सामान्य के पद हैं 66 और देखिए आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को भी आरक्षण दिया गया पहली बार, इसमें 13 पोस्ट हैं और OBC के लिए 21 पोस्ट हैं। ठीक है, तो कुल मिलाकर 100 यहाँ पे पोस्ट हैं, ध्यान रखेंगे, जिसमें बाकी जो क्षैतिज आरक्षण होता है उनके लिए अलग से यहाँ पे वैकेंसी रखी गई है।
अब बात करें वेतनमान की, तो इसमें सैलरी जो होगी, देखिए लेवल सात की पोस्ट है, काफ़ी अच्छा ग्रेड पे है इसका और काफ़ी अच्छी सैलरी होती है एक जेई की, ठीक है। तो चौवालीस हज़ार नौ सौ मिनिमम है और मैक्सिमम आपकी one lakh forty two thousand तक जा सकती है। और पद आपका ये जो होता है ये नॉन गजेस्टेड होता है, ध्यान रखेंगे, अंशदायी पेंशन होगी इसमें भी। अब बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देखिए इसमें आपका किसी भी भारत भारत में विधि द्वारा स्थापित जो कॉलेज है या यूनिवर्सिटी है वहाँ से आपका तीन वर्षीय डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, ठीक है। और ध्यान रखेंगे इस पोस्ट के लिए केवल डिप्लोमा वाले ही अभ्यर्थी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। बीटेक वाले अभ्यर्थी जिन्होंने सिविल इंजीनियरिंग में बीटेक किया है वो लोग इसको अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि जूनियर इंजीनियर की पोस्ट है, इसके लिए केवल डिप्लोमा जिन्होंने पॉलिटेक्निक की है वो लोग ही अप्लाई कर सकते हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये हो गया एजुकेशनल क्राइटेरिया। इसके बाद बात करते हैं जो लिखित प्रतियोगी परीक्षा होगी, इसकी सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपके ट्रेड रिलेटिव क्वेश्चन होंगे, मतलब आपने सिविल से इंजीनियरिंग किया तो सिविल से ही यहाँ पे सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, दो घंटे का पूरा पेपर होगा, ध्यान रखेंगे। और इसका जो पूरा पाठ्यक्रम है, सिलेबस है, मतलब कैसा पेपर पूछा जाएगा, कैसा पेपर आएगा, पूरा सिलेबस आपका वेबसाइट पर प्रसारित किया गया है आयोग की, ठीक है। तो आयोग की वेबसाइट पर जाएंगे आप, एक कॉर्नर में सिलेबस है होम पेज पे ही, वहाँ पे आप देखेंगे तो सिलेबस में देख सकते हैं कैसे वहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कौन-कौन से चैप्टर से आपके क्वेश्चन आएंगे, तो उसी हिसाब से आप तैयारी अपनी करें। बात की जाए लिखित प्रतियोगी परीक्षा होगी, जो यहाँ पे मिनिमम जो कट ऑफ होगा, देखिए सामान्य और ओबीसी को पैंतालीस परसेंट नंबर तो लाने ही होंगे और अन्य के लिए पैंतीस अंक लाना यहाँ पे अन्य अनिवार्य है, ठीक है, ध्यान रखेंगे अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए। लेकिन यहाँ पे पोस्ट नहीं अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए, तो उन्हें मे बी जनरल में ही यहाँ पे फाइट करना होगा। सही उत्तर के लिए एक अंक मिलता है और जबकि गलत उत्तर के लिए पॉइंट टू फाइव काट लिए जाते हैं, मतलब वन बाई फोर के यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होगी आपकी, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट जो एज है, एज काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देखिए एज की गणना एक जुलाई 2019 को होगी। एक जुलाई 2019 को अभ्यर्थी की आयु मिनिमम 21 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम बयालीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, मतलब न्यूनतम 21 वर्ष और मैक्सिमम बयालीस वर्ष। बाकी जो भी कैटेगरी है उनको रिजर्वेशन मिलेगा एज पर गवर्नमेंट रूल्स, ठीक है, ध्यान रखेंगे। बाकी देखिए अगर कोई सरकारी विभाग में कार्यरत है तो उसे अनापत्ति प्रमाण पत्र देना ज़रूरी होगा, सरकारी या अर्ध सरकारी में, तो वहाँ पे एनओसी देना काफ़ी ज़रूरी होता है, ठीक है। अब बाकी अन्य महत्वपूर्ण इसमें तथ्य देख लेते हैं। बाकी कोई भी अगर आपको डाउट होता है तो आप फेसबुक पेज पे मैसेज कीजिए मुझे, मैं आपको बताऊंगा अगर कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है गाइस, लेकिन कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि आपको काफ़ी मेहनत करनी होगी जितने भी प्रिपरेशन में संलग्न है अभी जेई की पोस्ट के लिए, ठीक है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। बाकी यहाँ पे पूरा ये दिया है कि आपको इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि कैसे क्या करना है, ये पूरा पीडीएफ मैं आपका शेयर कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। और देखिए आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, net banking, debit card, credit card या सीएससी केंद्र से, ध्यान रखेंगे। अब बात करें इसका जो शुल्क होगा, ठीक है, तो शुल्क कितना है फॉर्म के, तो फॉर्म फीस रखी गई है जनरल के लिए तीन सौ रुपये फॉर्म फीस है, ओबीसी के लिए भी और ईडब्ल्यूएस के लिए भी तीन सौ रुपये है, अनुसूचित जाति एससी के लिए एक सौ पचास है, एसटी के लिए एक सौ पचास है, उत्तराखंड दिव्यांग के लिए एक सौ पचास है, ठीक है। तो ये हो गया आपका परीक्षा शुल्क।
बाकी देखिए यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है कि कैसे आपने फॉर्म को भरना है और अच्छे सावधानी से भरना है। OTR को आप अच्छे से कर लें, मैं आपको बोलना चाहूँगा। देखिए OTR करना काफ़ी ज़रूरी हो गया आज की डेट में, वो चाहे अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में OTR हो या आपका UKPSC में, ठीक है। OTR करने के बाद ही आप कोई भी नया फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे, अन्यथा नहीं कर पाएंगे। तो एक बार वन टाइम रजिस्ट्रेशन अपना ज़रूर कर लें। वन टाइम रजिस्ट्रेशन में जैसे आपका फॉर्म भरते समय जो सूचनाएं मांगी जाती है वही सूचनाएं उसमें मांगी जाती है, ज़्यादा कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो इस फॉर्म को भर लीजिए और कोई भी अगर डाउट होता है, कोई भी अगर क्वेरी होती है तो आप मेरे को फेसबुक पेज पे मैसेज कीजिए। फेसबुक पेज भी हमारा चैनल के नाम से ही है, Devbhoomi Career Point, ठीक है, सर्च करेंगे तो मिल जाएगा। और साथ ही बोलना चाहता हूँ अदर जो एस्पिरेंट्स है, देखिए काफ़ी ज़्यादा हल्ला हो रहा है कि 10 जुलाई को आयोग को घेरने की बात हो रही थी, बड़ा अच्छा यहाँ पे दांव खेला है आयोग ने, लेकिन आप निराश ना हो, जो भी अभी पेंडिंग पद है उनको भी जल्दी ही रिलीज करेगा UKSSSC, क्योंकि देखिए इतना लंबा यहाँ पे भर्तियों को पेंडिंग नहीं कर सकते ये लोग, क्योंकि देखिए बैकलॉग की सभी भर्तियां हो चुकी है, कुछ रिजल्ट आने बाकी रह गए हैं। उसके अलावा अभी UKSSSC के पास कोई काम है नहीं, तो फिर ऐसे आयोग का क्या फ़ायदा जिसके पास कोई काम ना हो। तो नई वैकेंसी रिलीज करेंगे, नए सिरे से काम करने ही वाले हैं। छात्र शक्ति जरूर ज़रूरी है, मैं मानता हूँ, लेकिन आप ऐसा कुछ ना करें जिससे कोई भी आपका नुकसान हो, क्योंकि आप एक एस्पिरेंट्स हैं, तैयारी में संलग्न हैं। अगर आप कुछ ऐसी अपरिहार्य घटनाएं करते हैं तो मे भी हो सकता है कि आपके चरित्र पे कहीं ना कहीं सवाल उठने शुरू हो जाएं, आप वंचित हो सकते हैं परीक्षाओं से। तो थोड़ा जो अपने अंदर की अग्नि होती है उसको संभालें, आप धैर्य बनाए रखें, ठीक है। बाकी कोई भी डाउट क्वेरी हो तो आप मुझे मैसेज कीजिएगा। Thank you for watching, please do like and share.